RCB और गुजरात का मैच हुआ। RCB की तरफ से विराट कोहली ने शतक मारा और गुजरात की तरफ से शुभमन गिल ने। दोनों खिलाड़ियों का अपने टीम में एक बेहतरीन प्रदर्शन रहा। RCB मैच हार गई, गुजरात क्वालिफाई कर गया और RCB इस टूर्नामेंट से बाहर भी हो गई हमेशा की तरह। परंतु मैच के बाद जो हुआ, विराट कोहली के फैंस, स्वघोषित फैंस, उन्होंने शुभमन गिल को गालियाँ देना शुरू कर दिया। पहली बात तो यह ठीक नहीं लगता कि आप किसी खिलाड़ी को गाली दें सिर्फ इसलिए कि उसने अच्छा खेला और आपकी पसंदीदा खिलाड़ी की टीम बाहर हो गई। और गालियों की भी जो सीमा है, अगर आप ट्विटर अकाउंट या फेसबुक अकाउंट या इंस्टाग्राम अकाउंट देखेंगे तो यह एकदम अमानवीय गालियाँ दे रहे हैं। शुभमन गिल की बहन की फ़ोटो शेयर कर रहे हैं, उसमें ऐसे शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं जो एक सभ्य समाज में कभी नहीं किया जा सकता। और हम तो यह कहेंगे कि अगर आप विराट कोहली से भी जाके पूछेंगे तो वह इतना दुखी नहीं होंगे जितना उनके फ्रेंड गुस्सा दिखा रहे हैं। सच्चाई तो यह है कि यह गुस्सा नहीं है, यह आपकी पालन पोषण के तरीकों को दिखाता है, आपके सामाजिकता को दिखाता है, आपके समझदारी को दिखाता है। तो मेरा यह मानना है कि किसी भी फ़ैन को किसी भी खिलाड़ी के प्रति ऐसे शब्दों का इस्तेमाल तो नहीं करना चाहिए।